नमस्ते एवरीवन, Cook with Bindu में आप सबका स्वागत है और आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे रागी आटा का रोटी का रेसिपी। उसके लिए मैंने यहाँ लिया है पानी। पानी को गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हम यहाँ पानी में ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। आप चीनी भी ऐड कर सकते हो। जब पानी अच्छे से बॉयल हो जाएगा, हम अब इसमें ऐड करेंगे आटा। आप पानी अपना आटा का अकॉर्डिंगली ले लीजिएगा। हम ये नहीं बोलेंगे कि एक कप पानी में आप दो कप आटा डालिएगा, क्योंकि ये गलत हो जाएगा, क्योंकि कोई आटा बहुत ही फाइन होता है और कोई थोड़ा रफ होता है। तो पानी आप अपना अकॉर्डिंगली ऐड कीजिएगा और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए मैंने मिक्स कर दिया है। मैंने गैस का फ्लेम छोटा किया हुआ है इस टाइम पे। ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। तो अब हम गैस को बंद करेंगे। गैस को बंद करने के बाद इसको हम ढक देंगे और पाँच मिनट तक रखेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इस आटा को एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद थोड़ा देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल ताकि हाथ में चिपके ना, इसलिए, और अच्छे से हम इसका डो बनाएंगे। मुझे थोड़ा डिफ़िकल्ट हो रहा था कैमरा एक हाथ से पकड़ के एक हाथ से गूंथते हुए दिखाना, तो थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, फिर भी आप लोग एडजस्ट कर लीजिएगा। देखिए मैंने यहाँ पे डो रेडी कर लिया है। इसका हम छोटा-छोटा लोई निकालेंगे। मैंने चार रोटी का आटा लगाया था। सबसे पहले बेलन में लेंगे थोड़ा सा रागी का फ्लोर, उसमें रखेंगे एक लोई और उसके बाद ऊपर से फिर लगाएंगे आटा थोड़ा सा। अब हम इसको आराम से बेलेंगे। बेलते हुए वीडियो नहीं शूट कर पाए क्योंकि कैमरा पकड़ के बेलना नहीं हो रहा था। मैंने अच्छे तरीके से बेल लिया है, आप देख सकते हो। अब हम इसको पकाएंगे। मैंने तावा ऑलरेडी चढ़ा दिया है गैस में, तो अब हम इसको अच्छे से पकाएंगे। मैंने इसमें और कोई आटा मिक्स नहीं किया है, ये सिर्फ रागी का ही है। आप लोग इस तरीके से एक बार ट्राई कर सकते हो। मेरे को भी नहीं आता था दो महीने आगे तक, बट मेरी फ्रेंड की मम्मी ने मुझे सिखाया, तो अभी हम अच्छे से सीख गए हैं। हम अब ऐड करेंगे थोड़ा सा घी। आप तेल भी ऐड कर सकते हो, अगर आप बिना तेल घी का खाना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो। मेरा यहाँ पे अच्छी तरीके से रोटी पक चुका है, आप देख सकते हो। बहुत ही अच्छी तरीके से मेरा रोटी बना है, बहुत ही सॉफ्ट रोटी बना है। इस रोटी को बनाते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसका आटा को रेस्ट करने के लिए मत छोड़िएगा जब आप आटा गूंथते हो उसके बाद, वरना आटा को टाइट हो जाता है तो बेलना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो इस आटा को जैसे आप आटा मतलब गूंथते हो, डो बनाते हो, तो इंस्टेंटली रोटी बनाइएगा, बहुत अच्छा और सॉफ्ट रोटी बनेगा।
रोटी के साथ खाने के लिए मैंने यहाँ बंदा गोभी और पत्ता गोभी और आलू का सब्ज़ी बनाया है। देख सकते हो मैंने कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा तेल, उसमें ऐड किया है पाँच फोरन। उसके बाद ऐड करेंगे प्याज, मिर्चा। सिंपल सा सब्ज़ी है, बहुत ही इजी और खाने में बहुत ही टेस्टी। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ आलू। एक्चुअली फ्राइडे था, सब्ज़ी और कुछ था नहीं तो बचा कुचा सब्ज़ी जो था वही बना रहे हैं हम आज। उसमें ऐड करेंगे बंदा गोभी मतलब cabbage. अब ऐड करेंगे हल्दी नमक। उसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा jeera powder, dania powder और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से हम लोग एक बार मिक्स करेंगे। बहुत ही सिंपल है, बेसिक मसाला ही लगा है। अब हम इसको ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। हमने यहाँ पे लिया है शिमला मिर्च और टमाटर। हम इसको भी इस सब्जी में ऐड करेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसको खोल लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च और टमाटर और अच्छे से इसको एक बार मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर इसको ढक के पाँच मिनट तक हम लोग पकाएंगे। और पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो, हम दिखाएंगे आप लोगों को। पाँच मिनट के बाद मेरा सब्जी बनके रेडी हो चुका है। हम आलू में चेक करेंगे सब्जी पका कि नहीं। एक आलू को ले कट करके देखते हैं। हाँ, मेरा सब्जी यहाँ पक चुका है, मतलब मेरा breakfast रेडी हो चुका है। मैंने आप देख सकते हो यहाँ पे ragi ka roti, सिंपल सब्जी और ब्लैक कॉफ़ी लिया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और आप शॉर्ट्स वीडियो भी मेरा देख सकते हो। Thank you.